तो फ्रेंड मैं अर्शद अयूब गुरुकुल कोचिंग के उनलाइन क्लास में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ तो फ्रेंड आज हम लोग देखने वाले हैं रेशियो अन प्रोपोर्शन का लेक्शर नमबर टू हमने पिसले क्लास में रेशियो अन प्रोपोर्शन का कुछ बेसिक्स देखा उसी से रिलेटेड एक बार रिवाइज करने के लिए आपके स्क्रीन पे एक कोशन दिखाई दे रहा होगा मैं चाहूंगा कि एक बार ये कोशन आप लोग बना करके दिखाएं कहा जा रहा है यदि A अनुपाद B का वैलू है 9 अनुपाद 8 और B अनुपाद C का वैलू है 2 अनुपाद 3 then find the value of A is to B is to C यानि A अनुपाद B अनुपाद C ग्याद करें option friend आपके सामने है option क्या है 9 अनुपाद 8 अनुपाद 14 9 अनुपाद 8 अनुपाद 12 8 अनुपाद 9 अनुपाद 12 और 12 अनुपाद 8 अनुपाद 9 आप जल्दी से वीडियो को pause करें और बनाएं देखें कितना जल्दी आप answer ला आया आईए मैं इसको solve करता हूं friend देखें मैंने कहा था कि इस तरह के question के लिए जब भी examination में आए तो हम लोग क्या करते हैं कोई method apply नहीं करते हैं बस option के थुरू बनाते हैं हम लोग option में देखते हैं कि 9 अनुपाद 8 किस-किस में है तो 9 अनुपाद 8 इसमें है option number A में है 9 अनुपाद 8 लेकिन B अनुपाद C कितना होना चाहिए तो B अनुपाद C 2 अनुपाद 3 होना चाहिए तो 8 और 14 को देखिए तो ये 2 और 3 के रूप में कटे हैं क्या तो 24 के 8 और 2 सते 14 नहीं ये तो 4 अनुपाद साथ है यानि option number A गलत हो गया option number B में आते हैं 9 अनुपाद 8 ह 9 अनुपाद 8 था A अनुपाद B यानि 9 अनुपाद 8 यहां पर भी है option number और फिर ये जब चेक करेंगे 2 अनुपाद 3 तो 2 अनुपाद 3 के रूप में है क्या तो आई इसको काट के देखते हैं 4 दूना 8 और 4 ती अबारा बिलकुल 2 अनुपाद 3 के अनुपाद में भी है या आप यही टिक कर दे आपका answer यही आएगा अगर आप बनाना चाहते हैं तो इस तरह से बना सकते हैं कि 9 अनुपाद 8 और 2 अनुपाद 3 यह क्या है A है B है और C है इसमें हम लोग क्या करते हैं कि 4 से अगर multiply कर दे तो B का value क्या होगा same हो जाएगा तो क्यों ना 4 से multiply कर दिया आठ अनुपाद 12 तो फ्रेंड उमिद करते हैं कि यह concept आप लोग को समझ में आ गया होगा option के थूरू करने वाला और यह concept तो समझ में खेर पिसले ही class में आ गया था आप लोग को तो चलिए हम लोग अब इस से थोड़ा आगे बढ़ते हैं और नए-नए question के साथ हम लोग आज देखेंगे कि क्या ratio में किस तरह का question पूछा जाता है चले friend करते हम लोग next question friend आपका यह जो question number second है यह second number question सिर्फ concept को समझाने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ इसलिए इसको ध्यान से देखिएगा जब भी fraction के रूप में अगर दिया रहे अनुपात कभी fraction के रूप में नहीं होता है समझ गये तो उसको जब अनुपात निकालना है तो हमें fraction को खतम करना होता है तो अगर इसके basic concept को देखे तो कैसे खतम किया जा सकता है तो friend वही जो जो हम लोग भीन का जोड़ गहट आओ किस तरह से करते थे fraction वाला उसी तरह से हम लोग यूज करेंगे यानि एक का वैलु कितना है 1 by 2 है वी का वैलु कितना है 1 by 3 है और C का वैलु कितना है 1 by 4 है अब अब हम लोग क्या करते हैं नीचे वाले का lc मेले लेते हैं नीचे वा पढ़ते रहेंगे, जब तक कि तीनों से ऐसा नमबर ना आ जाए, जो तीनों से कटता हो, तो चार का पहड़ा एक बार पढ़ेंगे, चार एकम चार, क्या चार तीनों से कट रहा है, तो तीन से तो चार कट नहीं रहा है, इसलिए ये बारा हो जाएगा, क्लियर है? अब उसके बाद, जैसे हम लोग प्लस माइनस में करते थे ना, यहां से डिवाइड करके देखेंगे, कितना बार में कट रहा है, तो दो चार के बारा, चे बारा में कट रहा है, तो छे एकम, छे, यहां पर छे हो जाएगा, अनुपात, फिर तीन से, तीन चोके, बारा, तो उपर चार एकम, चार हो जाएगा, उसके बाद यहां चार तीए बारा, यानि तीन एकम, तीन, और उसके बाद जो आपका एंसर होगा, यह बारा आपका कट जाता है और answer को direct आप लिख सकते हैं कि इसका answer है 6 अनुपाद, 4 अनुपाद, 3 अब सवाल यह उठता है कि यह 12 गया कहां से तो यह concept clear होना चाहिए इसके लिए देखिए LCM हमने क्यों निकाला हमने इसी का दूसरा रूप लिखने के लिए अगर LCM की बात करें तो LCM हम लोग इसलिए निकालते हैं कि आपको ध्यान होगा जब हम लोग plus minus करते हैं जैसे 1 by 2 plus 3 by 2 plus 4 by 2 तो ऐसे cases में जब नीचे में बराबर होता है तो उपर direct हम लोग add कर सकते हैं यानि 4, 3, 7, 7 और 8 यानि इसको direct 8 बटे 2 लिख सकते हैं क्योंकि LCM इसका दो ही आएगा तो LCM हम लोग निकालते क्यों हैं क्योंकि नीचे में समान आ जाए नीचे में आपका क्या हो समान हो तो ये LCM निकालने का मतलब ही यही हुआ फ्रेंट कि अगर इसको detail में देखा जाए तो जब LCM हम निकाले तो 12 आया इसका मतलब क्या हुआ कि अब ये 12 सभी के साथ divide है मतलब ये हुआ कि इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं 6 बटे 12, अनुपाद 4 बटे 12, अनुपाद 3 बटे 12 इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है तभी हम इसके equal हम मान सकते हैं देखिए, equal ये सभी के कैसे है देखिए, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं या फिर कहले कि ऐसे लिख सकते हैं दोनों में से किसी को use कर सकते हैं किसको starting कहां से किये तो starting हमने यहां से किया अब हम लोग चेक कर लेते हैं, क्या हमने सही लिखा है, तो यहां पे 1 by 2 था, 6 बटे 12 को 1 by 2 लिख सकते हैं, तो 6 बटे 12 को 6 कम 6, 6 दूना 12, हाँ, 1 by 2 लिख सकते हैं, बिल्कुल सही है, 4 बटे 12, यानि 1 बटे 13 को 4 बटे 12 लिख सकते हैं, तो 4 एकम 4, 4 ती 12, एकदम ठीक है, 4 अब यहां पे हम कह सकते हैं कि 12 का टे 12 से 3 कट रहा है, 12 बटे 12, 12 बटे 12, 12 बटे 12, तो यहां मेरा एंसर कितना आया, 6 by 1, 6 by 1 को हम क्या लिख सकते हैं, 6, ratio 4, ratio 3, इसलिए LCM जो निकालने के बाद नीचे आता है, उसको हम लोग खदम कर देते हैं, और जो उपर वाला होता ह है, वही एंसर हो जाता है, फ्रेंट, किलियर है ना, अगर किलियर हुआ, तो इसको नोट कर लिजिए, बाकी मैं एक और कॉंसेट बताऊंगा इसके लिए, कि इसको हम लोग option के थुरू भी किस तरह से कर सकते हैं, कि option के थुरू कैसे किया जा सकता है, तो चलिए फ्रेंट, किजिए कि क्या आप लोगों को समझ में आ गिया, फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इसको examination point of view से कैसे solve करना है, तो question number 3 आपके screen पे दिखाई दे रहा होगा, मैं चाहूंगा कि आप लोग इसे बना के दिखाएं और देखिए कितना समय लगता है, उसके बाद मैं बता का हूं, देखिए print, अगर बात करते हैं, 1 by 3 इसको देखिए, दो तरह से बनाया जा सकता है, अगर A अनुपात B हम निकाले, A अनुपात B अगर निकालते हैं, तो क्या होगा, तो 1 by 3 ratio 1 by 4, 1 by 3 ratio 1 by 4 होगा, इसका मतलब क्या हुआ, कि जब हम लोग LCM निकालेंगे, तो 3, 4 के 12, यानि उपर में 4 आगा, और नीचे में, यहां पर क्या आजाएगा, तो 4 ती 12, यानि कि 3 आएगा, तो इस चीज में आपने देखा, कि जो A के नीचे था, जो A के नीचे था, वो B का वैलू हो गया, और जो B के नीचे था, वो A का वैलू हो गया, ठीक है ना, देख तो इस तरह से हम लोग ये concept को use करके option के थुरू बना सकते हैं कि ये दोनों का हम लोग क्या करते हैं कि जो B के साथ है वो A का value होगा और जो A के साथ है वो B का value होगा तो हम लोग मन में देख लेंगे कि A अनुपाद B कितना है तो 4 अनुपाद 3 है तो हम लोग चेक करनेते हैं option में direct कि 4 अनुपाद 3 कितने में है तो 4 अनुपाद 3 जब हम लोग चेक करते हैं यहाँ पर 8 6 है तो देखते हैं काट करके दो चव के 8, दो ती आई 6, 4 अनुपाद 3 है, हाँ, 4 अनुपाद 3 चाहिए था, 4 अनुपाद 3 भी है लेकिन B अनुपाद C जब देखते हैं, तो जो C के साथ है, वो B का वैलू हो जाएगा जब उल्टा होता है, जब B अनुपाद C देख रहे हैं हम लोग, तो जो B के साथ है, जो C के साथ है, वो B का वैलू होगा यानि 6, और जो B के साथ है, वो C का वैलू हो जाएगा यानि 4, यानि जब इसको काटेंगे, तो 2 ती आई 6 और 2 दूना 4, यानि 3 अनुपाद 2, क्या ये 3 अनुपाद 2 है, तो हम लोग ये 3 को अब नहीं देखेंगे, अब ये दोनों को कम प्रिजन करेंगे, यानि 6 अनुपाद 2 को जब हम काटेंगे, तो 2 एकम 2, 2 ती आई 6, 3 अनुपाद 1 आ रहा है, जब कि आना चाहिए था, कितना 3 अनुपाद 2 आना चाहिए था, यानि सॉल्फ करना चाहते हैं, तो वही LCM मेथड़ आप लोग यूज करें, कि LCM में क्या करना है, कि A अनुपाद 2 लिग दीए, 1 बाइ 3, 1 बाइ 4 और C का वैलू कितना है, 1 बाइ 6 है, जब LCM निकालेंगे, तो अभी LCM 12 ही आएगा, देख लीजे, 6 दूनों 12, 12 से भी कट रहा ह आपका, तो 6 दूनों 12, यानि कि 2, 12 कर जाएगा, यानि 4 अनुपाद, 3 अनुपाद, 2 इस तरह से आप सॉल्फ कर सकते हैं, तो जो आपको अच्छा लगे, जो भी कॉंसेट आपको अच्छा लगे, उस कॉंसेट से आप बनाईए, फिर हम लोग देखते हैं, आगे की, आग 2A बराबर है 3B के, और 4B बराबर है 5C के, तो A अनुपाद, B अनुपाद, C बराबर क्या होगा, देखी फ्रेंट, इस तरह का कोशन एग्जामिनेशन में पूछा गया है, इससे CGL में, CHSL में, in fact, NTPC में, railway में, banking में, हर एग्जामिनेशन में, सेम टाइप का कोशन लेकिन इसके concept को समझना जवरी है, इसके concept को समझने के लिए बस इतना ध्यान में रखिए, कि अगर कहीं पर भी ऐसे दिया गया है, यह question अभी थोड़ी देर के लिए भूल जाएए, कहीं पर दिया गया है 9X equal to 7Y, 9X equal है, इसके 7Y के equal है, तो आपको निकालने के लिए अग बराबर क्या होगा, एकस रेशियो Y बराबर क्या होगा, तो आप डारेक्ट लिख सकते हैं, देखिए इसका एक concept है, जो कि मैंने पिछले percentage एक लास में थोड़ा सा concept बताया था रेशियो का, कि जो Y के बगल में है, वो किसका value होता है, ultimately X का value हो जाता है, और जो X के बगल मे हैं, वो Y का value होता है, आइए कैसे होता है, वो करके देखते हैं, यानि यहाँ पर डारेक्ट हमें answer पता है, कि जो Y के बगल में है, वो किसका value होगा, X का value होगा, यानि X का value 7 हो जाएगा, और Y का value क्या होगा, जो X के बगल में है, यानि 9 हो जाएगा, कैसे होगा, यह हम ल चाहिए यही का सकते हैं यह y को हमने क्या किया इधर भेज दिया y को इधर यहाँ पर 9x है y को इधर भेज दिये तो कितना हो गया 9x by y equal to 7 अब उसके बाद जब हम लोग देखेंगे तो 9 को भी इधर भेज देते हैं तो x बटे y सिर्फ बचेगा x बटे y का value क्या हो जाएगा तो x बटे y का value होगा उपर में 7 पहले से था 9 इधर उपर में है तो यहाँ अगर के equal के इधर आके कहां चला जाएगा नीचे में आ जाएगा तो आप ही लोग बताइए फ्रेंट x का value क्या आया 7 आया और y का value क्या आया 9 आया तो x का value 7 y का value 9 यानि हम कहा सकते हैं कि ऐसे cases म जब यह multiply होता है एक दूसरे से तो multiply के cases में क्या होता है कि जो y के बगल में होता है वो x का value हो जाता है या जो x के बगल में होता है वो y का value हो जाता है हमेशा ऐसा होगा और ठीक इसी तरह से एक और concept है कि अगर यही चीज इस तरह से होता x बटे 9 बराबर y बटे 7 अगर य X के साथ होता है वही X का value होता है और जो Y के साथ होता है वही Y का value होता है तो ये छोड़ा सा concept आप लोग ध्यान में रखेंगे प्रेंगे उमीद करते हैं कि divide के case में क्या होगा जो X के साथ है वही X का value हो जाएगा जो Y के साथ है वही Y का value होगा आईए इसको solve भी करके हम लो solve करके इस वाले concept में देखा था कि जो y के बगल में है वो x का value होगा और जो x के बगल में है वो y का value होगा यानि नो अनुपाद साथ नो अनुपाद साथ तो हम कहा सकते हैं कि divide के case में जो x के साथ है वही x का value होता है और जो y के साथ है वही y का value होता है अब इसको apply कैसे करें ये question में, अब आते हैं friend question में, अगर इसको note करना चाहते हैं आप लोग तो note कर ले, फिर हम लोग देखते हैं कि ये question को किस तरह से examination में deal करना है और पूरा बना करके भी मैं देखाऊंगा इस question को, तो आइए friend देखते हैं पहले हम लोग कि इसको हम लोग पहले examination point of view से किस तरह से बना सकते हैं और examination point of view के साथ-साथ हम लोग देखेंगे इसके basic concept को भी कि किस तरह से हम लोग इस तरह का question बनाते हैं, तो friend देखे, क्या होता है कि यहाँ पे जब हमने देखा ये वाले line में, तो 2A equal है 3B के, तो जो B के बगल में है वो किसका value होगा, A का, और जो A के बग value क्या होगा, 3 होगा, क्योंकि B के बगल में है, और B का value क्या होगा, जो A के बगल में है, होगा ना, और ठीक उसी तरह से B अनुपाद C, ये क्या निकल गया, A अनुपाद B निकल गया, और B अनुपाद C निकल गया, B अनुपाद C कितना निकलेगा, तो जो C के बगल में ह वो B का value हो जाएगा यानि 5 और जो B के बगल में है वो C का value हो जाएगा यानि की 4 अब हम लोग option में check कर लेते हैं कि A अनुपाद B तीन अनुपाद 2 होना चाहिए आईए काट के देखते हैं क्या 3 अनुपाद 2 होगा तो 5 से जब काटे तो 5 तीन पंदरा और 5 दूना 10 बिल्कुल 3 अनुपाद 2 हो रहा है अच्छा B अनुपाद C को अब हमें लोग चेक करते हैं 5 अनुपाद 4 है क्या तो आईए देखते हैं 2 पचे 10 और 2 चौके 8 हाँ 5 अनुपाद 4 भी है यानि दोनों मैच कर रहा है आगे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है यही आपका एंसर हो जाएगा बीना किसी आउनसेप को यूज की हुए बीना किसी फॉर्मूला या किसी तरह का मेथड को यूज की हुए आप ऑप्शन के थुरू बना सकते हैं 2 और बी अनुपाद C कितना हो गया तो बी अनुपाद C बरावर हो गया आपका 5 इस्टू 4 अब क्या होगा कि क्रॉस मल्टिप्लिकेशन मैंने कहा था कि उपर में कितना से मल्टिप्लाई होगा 5 से चुकि B का वैल्यू अलग-अलग है और नीचे कितना से मल्टिप्लाई ह होगा तो 2 से multiply होगा 5 से 5 ती आई 15 दुना 10 उसके बाद 2 से जब multiply करेंगे तो 2 पच्चे 10 और 2 चौके 8 अब देखिए बी का value समान हो गया तो हम लिख सकते हैं 15 अनुपाद 10 अनुपाद 8 पंदरा अनुपाद 10 अनुपाद 8 आपका answer आ गया तो यह आप पर depend करता है कि आप बना करके option tick करें examination में या फिर direct tick करें ratio एक ऐसा मैंने बताया था कि ratio एक ऐसा chapter है जहां पर option आपका बहुत help करने वाला है समय बचाने के लिए तो जब समय मेरा बच रहा है बीना method यूज किये हुए तो हम क्यों method यूज करके समय को बरबाद करें तो फ्रेंट चलिए हम लोग देखते हैं एक और इसी तरह का question जो कि थोड़ा मज़ेदार हो और आप लोग revise भी आप लोग का थोड़ा बहुत revise भी हो जाए तो आईए फ्रेंट देखते हैं उसको अगला question आपके सामने दिखाई दे रहा होगा यदि A बटा B बराबर है B बटा 3 के और B बटा 6 बराबर है 6 बटे 7 के तो A अनुपाद B अनुपाद C बराबर क्या होगा यानि यदि A बटा B इकवल B बटा 3 और B बटा 6 इकवल C बटा 7 है तो A अनुपाद B अनुपाद C क्या होगा आप लोग option मैं चाहूंगा कि option के according आप लोग इसको solve करें कब मैं समझूंगा कि आपको concept समझ में आ गया है otherwise ऐसे तो ये question बनी जाएगा label easy है लेकिन इस तरह का question SSC CGL तक में पूछा जाता है तो इस तरह का concept जो है clear होना ज़री है क्योंकि समय आपका यही सब question बचाने वाला है देखिए क्या होता है कि अभी हमने थोड़ी देर पहले कहा था कि जब divide में हो तो जो A के साथ है वही एका value होता है और जो B के साथ है वही B का value होता है तो यहाँ पे A अनुपाद B हम लोग क्या यह मन में नहीं कह सकते हैं कि दो अनुपाद 3 होगा जो A के साथ है वही A का value होगा और जो B के साथ है वही B का value होगा और ठीक उसी तरह से B अनुपाद C कितना हो जाएगा तो जो B के साथ है वही B का value होगा और जो C के साथ है वही C का value हो जाएगा अब हम लोग option में check कर लेते हैं 2 अनुपाद 3 कहां पे है? 2 अनुपाद 3 हाँ, first में है second में क्या रहा है? 6 अनुपाद 7 होना चाहिए क्या 6 अनुपाद 7 है? नहीं है, ये नहीं हो सकता है second option देखते हैं, 2 अनुपाद 3 है, 2 अनुपाद 3 है लेकिन B, C क्या होना चाहिए? 6, 7 होना चाहिए क्या 6, 7 है? नहीं है, तो ये आपका नहीं हो सकता है आगे देखते हैं तीसरा option में तीसरा option क्या है आपका 4 is to 6 is to 7 है तो A अनुपाद B दो अनुपाद 3 है क्या तो काट के देखते हैं इसको 2 दूना 4 और 2 ती आई 6 हाँ ये भी 2 अनुपाद 3 है लेकिन B अनुपाद C को जब देखते हैं 6 अनुपाद 7 है क्या तो हाँ बिल्कुल 6 अनुपाद 7 है यानि आप कर सकते हैं कि option number C आपका answer है बागी आप बना के check करना चाहें तो कर सकते हैं कि अनुपाद B कितना है 2 अनुपाद 3 है और B अनुपाद C कितना है तो 6 अनुपाद 7 है सिर्फ उपर में ही multiply करने से काम चल ज 6 नीचे तो 6 पहले से है और 7 B का value अब समान हो गया है यानि 4 अनुपाद 6 अनुपाद 7 तो आपका 4 अनुपाद 6 अनुपाद 7 ये option के थुरू भी आप लिख कर सकते हैं तो चली इसी तरह का same question थोड़ा सा modify करके मैं आपके सामने दूंगा और मैं चाहूंगा कि इस तरह का question आप लोग option के थुरू बनाएं और देखिए कितना समय में आप लोग बनाते हैं comment section में जरूर लिखा करें चली फ्रेंड देखते हैं अगला question option friend आपके सामने है दीन अनुपात दो अनुपात एक होगा क्या या one is to three is to six होगा या two is to four is to six होगा या फिर six is to three is to one होगा friend इस तरह का question ये question especially ये question CBI में पूछा गया question है CBI के examination में ये question पूछा गया है तो friend आप लोग समझ सकते हैं कि इस तरह का question कितना important होता है तो मैं चाहूंगा कि वीडियो को pause करके इस question को आप लोग बनाएं और साथ ही ये ये भी चाहूंगा कि आप लोग ये जो question है वो option के according बनाएं जो option आपके सामने दिखाई दे रहा है friend जो आपके सामने option दिखाई दे रहा है इस option के according बनाएं तो समझेंगे कि आप लोग examination में समय को बचा सकते हैं friend देखिए अब मैं बताता हूं इस question को video pause करके आप लोग बना लिया करें और उसके बाद comment में ज़रूर लिखा करें कि question number 6 आपने कितने देर में बनाए ज़रूर लिखें answer तो मैं आपको ब यानी हम कह सकते हैं कि 3A बराबर B 3A बराबर 1B हम बोल सकते हैं तो इस आधार पे A ratio B क्या हो जाएगा तो जो B के बगल में है वो A का value होगा और जो A के बगल में है वो B का value होगा क्या इतना नहीं किया जा सकता है अब हम लोग चेक कर लेते हैं कि ए अनुपाद बी में एक अनुपाद तीन कितने में है क्या इसमें एक अनुपाद तीन है नहीं है एक अनुपाद तीन इसमें है इसमें दो एकम दो दो दूना चार एक अनुपास तीन आएगा, क्या, नहीं आएगा यहाँ पे भी 2 Ti छे और स्थीन दूना छे और 3 एकम तीन, 2 अनुपास एक आ रहा है जब कि आना कितना चाहिए, एक अनुपास तीन आना चाहिए तो एक अनुपास तीन सिर्व आपका इसी में है ही तो आगे चेक करने की जहुरत ही नहीं है, option number B हम लोग click कर देंगे, लेकिन आगे चेक करना भी चाहते हैं, तो B अनुपाद C कितना होना चाहिए, तो ठीक उसी तरह से 2 कहां चला जाएगा, अगर B के बगल में 2 चला जाएगा, तो अगर B के बगल में 2 चला जाएगा, तो य यानि कि 2, तो एक अनुपाद 2 होना चाहिए, B अनुपाद C, क्या B अनुपाद C एक अनुपाद 2 है, तो B अनुपाद C यहाँ पे 3 to 6 दिखाई दे रहा है, तो 3 एकम 3, 3 दुना 6, हाँ, एक अनुपाद 2 भी है, यानि दोनों मैच कर गिया, A अनुपाद B भी और B concept के थुरू तो कैसे हम लोग बना सकते हैं, यहाँ पे देखिए, फ्रेंट क्या करना है हमें, कि A अनुपाद A बराबर है 1 by 3 B के, 1 by 3 B के, तो 3 इधर आ जाएगा, यानि 3 A equal to 1 B, अब यहाँ पे इस अधार पे A ratio B का value क्या हो जाएगा, तो जो B के बगल में है वो A का value, औ concept मैंने बता दिया आप लोगो, उसके बाद के हम लोग देखते हैं कि B, B equal है 1 by 2 C के, यानि 2 इधर चला जाएगा, यानि 2 B equal होगा, 1 C के, तो C का value क्या हो जाएगा, B का, B अनुपाद C निकालना है, B का value क्या होगा, जो C के बगल में है, यानि 1, और C का value क्या होगा, जो B के बगल में है, यानि 2, तो A अनुपाद B का value कितना निकल गया, तो 1 अनुपाद 3 निकल गया, और B अनुपाद C का value कितना निकल गया, तो 1 अनुपाद 2 निकल गया, सिर्फ यहाँ पे अगर हम 3 से multiply कर देते हैं, दोनों में तो काम चल जाएगा, तो 1 अनुपाद 3, 3 से ज आप लोग concept based जो question होता है, जो optional बनाने के लिए, वो आप लोग जरूर इस concept को समझ गए हूँ, एक और अच्छे concept को मैं समझाने की कोशिश करूँगा आप लोगों को, और अगर वो समझ में आ जाए, तो समझ जाएए कि आपका maximum question आप option के according बना सकते हैं, इससे भी ज्यादा problem होता है, जो language problem होता है, उस language problem को आप इससे भी ज्यादा easy way में आप लोग बना सकते हैं, तो आईए अब हम लोग फोड़ा सा lengthy question के तरफ बढ़ते हैं, और देखते हैं कि अगला question अपना क्या है, जो अगला question है आपका, हमने कहा था कि बहुत सारा ऐसा question percentage में हमने छोड़ा है, जो हम लोग ratio में देखनेंगे, जो उस type का question हम लोग ratio में देखेंगे, तो उसी type का question जो percentage और ratio से mix up है, इस तरह का question हम लोग कैसे बनाते हैं, तो आईए हम लोग देखते हैं सबसे पहले, यहाँ पे question क्या कह रहा है, question यह कह रहा है, कि यदि A का 40% बराबर B का 30% हो, और B का 40% बराबर C का 30% हो, तो A अनुपाद B अनुपाद C बराबर क्या होगा, पहले इसको हम लोग बना के देखते हैं, फिर हम लोग बताएंगे, मैं आपको बताऊंगा कि इसको option के थुरू भी कैसा solve किया जा सकता है, friend यहाँ पे बोला गया कि A का 40% यानि A का 40% A का मतलब गुना 40% जब हडता है, तो नीचे 100 आपका आता है, बराबर है B का, यानि B गुना 30 बटे 100 के, जब इसको जब इस वाले equation को हम लोग solve करेंगे, तो 100 से 100 कट जाएगा आपका, विसमे equal है, तो सामना सामनी का part काट सकते हैं, यह 0 से 0 cancel out हो गया, यानि हम कह सकते हैं कि 4A बरा 3 ratio, 4 हो जाएगा, क्यों? क्योंकि A का value कौन होगा, जो B के बगल में है, और जो B का value कौन होगा, जो A के बगल में है, ठीक उसी तरह से, अब हम लोग solve करेंगे, कि B का 40%, यानि B गुना 40% जब हडता है, तो नीचे 100 आता है, बराबर C का, यानि C गुना 30 बटे 100, फिर से 100 से 100 कर जाएगा, और ये 0 से 0 कर जाएगा, तो आप बोल सकते हैं, कि 4B बराबर है, बराबर है, 3C के, तो आप ही लोग बताएं, कि B अनुपाद C बराबर क्या होगा, बी अनुपाद C बराबर क्या होगा, तो जो C के बगल में है, वो B का value होगा, और जो B के बगल में है, वो निकाल दे कि A ratio B कितना है तो 3 is to 4 है यह A हो गया, यह B हो गया और यह C हो गया तो यहाँ पे B ratio C कितना है तो 3 is to 4 है अब यहाँ पे आप लोगों को 3 से multiply करना होगा यहाँ पे 4 से multiply करना होगा आई यह multiply करके देखते हैं 3 Ti, 9, 3 4 के 12 अब नीचे गुना करते हैं तो 4 ती 12, B का value समान हो गया और 4 जो के 16 यानि आपका answer कितना होगा 9 अनुपाद 12 अनुपाद 16 option number A सही होगा इसमें एक step मैंने काट दिया है यहाँ पे एक step जो बनता आपका 9 अनुपाद 12 और 12 अनुपाद 16 इस तरह से बनता तो B का value सम होगा तो इसलिए B का value हम एक ही बार लिख दिये एक step काट करके यह तो पिसले क्लास में भी मैंने बताया था कि कैसे steps को काटते हैं इस तरह के question में फ्रेंड यह तो हो गया बनाने का तरीका लेकिन इस तरह के question को हम लोग तो examination में कैसे deal करेंगे इस तरह का question अकसर पूछा जाता है examination में इस तरह के question को जब examination में ऐसा question competition के examination में ऐसा question पूछा जायगा तो फ्रेंड देखिये बहुत ही easy है यह इतना लंबा चौड़ा आपको solve करने की ज़रत नहीं है इतना लंबा चौड़ा आपको solve करने की ज़ुरत नहीं है देखिए यहाँ पे आपको जब solve करना है तो किस तरह से solve कर सकते हैं देखिए percentage दोनों साइड में है जब percentage दोनों साइड में है that means question easy हो गया क्यों easy हो गया क्योंकि दोनों साइड divided by 100 होने वाला है तो 100 से 100 तो आपका कटी जाएगा तो क्यों ना आप percent से percent को ही काट दें उसके बाद zero से zero कर जाएगा आपका यानि आप कह सकते हैं कि 4A बराबर 3B है तो A अनुपाद B बराबर कितना हो जाएगा तो 3 अनुपाद 4 हो जाएगा जो B के बगल में है वो A का वैलू होगा और जो A के बगल में है वो B का वैलू होगा हम तुरण चेक करेंगे option में कि A का वैलू 3 और B का वैलू 4 कितने में है तो आईए चेक करते हैं तो 3 से इसको जब कारते हैं तो 3 ती आई 9, 3, 4 के 12 हाँ बिल्कुल 3, 5, 4 के रूप में है option number A option number B भी 9, 12 है तो ये भी आपका 3, 5, 4 के रूप में है ये भी हो सकता है अब आगे देखते हैं 3, 5, 4 कितना होना चाहिए था 3, 5, 4 3, 5, 4 के रूप में ये डाइरेक्ट है यानि ये भी आपका हो सकता है 3, 5, 4 किया इसको काटके 3, 5, 4 किया जा सकता है नहीं किया जा सकता है ये option आपका नहीं हो सकता है उसके बाद जब हम लोग देखते हैं आगे का प्रोसेज देखते है तो यहां भी percentage से percentage कर जाएगा 0 से 0 कर जाएगा तो B अनुपाद C का वैलू क्या हो जाएगा तो जो C के बगल में हो B का वैलू होगा यानि 3 और जो B के बगल में हो C का वैलू हो जाएगा यानि 4 यानि 3 अनुपाद 4 B अनुपाद C कितना होना चाहिए 3 अनुपाद 4 होना चाहिए तो B अनुपाद C जब हम चेक करेंगे, यानि 12 और 16 को चेक करेंगे, तो 4 तिये 12 चार चार चोग के 16, हाँ 3 अनुपाद 4 आ रहा है, 3 अनुपाद 4 नहीं चाहिए था, 3 अनुपाद 4 आ रहा है B अनुपाद C में, तो बस आगे चेक करने की ज़ुरत नहीं है, बाकि सब को दिया, उसके बाद 4 पांस तो यह दे ही नहीं रहा है, 4 पांस आपको देना कितना है, 3 चार देना है, यह तो होई नहीं सकता है, यह चार तीन है, यह तो पहले ही सकट सुका है, फ्रिंट इस तरह के कोशन में हमेशा ऑप्शन यूज़ किया करें, जब ही चाहे वो एक दिन के लिए, कल हम लोग और अच्छे-च्छे कोशन के साथ आने वाले हैं, जिसमें हम लोग language problem properly करेंगे, और बहुत ही अच्छा-च्छा कोशन करेंगे, और बहुत ही आसान मेथड से, हम लोग यूज़ करेंगे, concept के थरू भी, और examination point of view से कैसे deal करना है कोशन को, वो भी देखेंगे हम लोग अगले class में, तब तक के लिए हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्त रहिए, good bye and thank you so much.